जय हिंद साथियों, मैं आप सभी का आज Uttar Pradesh current affair की 1000 प्लस टॉपिक सीरीज के फिफ्थ पार्ट में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इसके पहले हमने चार पार्ट ऑलरेडी कर लिया, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए आज के सभी Uttar Pradesh के महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ शुभारंभ करते हैं अपने दिन को और देखते हैं अपना सबसे महत्वपूर्ण पहला प्रश्न जो आपके सम्मुख है। इस वरिष्ठ आईएएस अधिकारी को Uttar Pradesh का नया गृह सचिव नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों, इसमें जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, दीपक कुमार जी को याद रखेंगे आप। Uttar Pradesh का नया मुख्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों राजकुमार विश्वकर्मा जी को, ऑप्शन नंबर सी इसमें राइट होगा। Uttar Pradesh राज्य की महिला क्रिकेटर दीप्ति शर्मा को Uttar Pradesh पुलिस विभाग में डीएसपी नियुक्त किया गया, तो इनका संबंध किस जिले से है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, आगरा से। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना अठारह सौ छियासठ में हुई थी, इसके मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसमें right answer option number A, Arun Bhansali ji को। Uttar Pradesh पुलिस द्वारा अपराधियों पर नकेल कसने और जांच में मदद के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, इसका नाम क्या है? तो दोस्तों इसमें right answer option number C, Trinetra app 2.0। किस आईआईटी ने देश का पहला हाइड्रोन थेरेपी केंद्र शुरू करने जा रहा है? तो दोस्तों इसमें right answer option number B, IIT Kanpur. हाल ही में वयोवृद्ध कांग्रेस नेता अजीज कुरैशी को इनका निधन हो गया, ठीक है, वह किस राज्य के राज्यपाल रह चुके हैं? तो दोस्तों Uttar Pradesh के। ऐसे प्रश्नों में तो कॉमन आंसर होता है, ठीक है। चलिए, Uttar Pradesh का पहला कछुआ संरक्षण रिजर्व किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो दोस्तों इसमें right answer option number D, Gonda में। Uttar Pradesh का पहला महिला विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों गोरखपुर में। अब आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि भारत का पहला जो महिला विश्वविद्यालय है वो पुणे में स्थापित हुआ था, तो स्थापक कौन थे? Uttar Pradesh ने किस शहर के जामा मस्जिद स्टेशन का नाम बदलकर मनकामेश्वर मंदिर कर दिया है? तो दोस्तों इसमें जो राइट आंसर है वह ऑप्शन नंबर डी है, आगरा के। फाइलेरिया नामक बीमारी को खत्म करने के लिए Uttar Pradesh सरकार का लक्ष्य वर्ष क्या रखा गया है? तो दोस्तों 2026 तक, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। Uttar Pradesh के सभी सरकारी वाहनों को 100% ईवी करने की जो लक्ष्य है वो किस वर्ष तक रखा गया है? तो दोस्तों 2030 तक, ऑप्शन नंबर बी इसमें सही होगा। Uttar Pradesh ने वर्ष 2024 से 28 तक मक्का उत्पादन को कितना बढ़ाने का लक्ष्य रखा है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, 3.2 मिलियन टन। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि जो बाजरा वर्ष है, मिलेट वर्ष है, वो किस वर्ष को, किस वर्ष को घोषित किया गया था? दोस्तों 2023 को बाजरा वर्ष घोषित किया गया था।
Uttar Pradesh राज्य आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत पाँच करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है और इस योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो दोस्तों अगर हम राज्य की बात करें तो वो Uttar Pradesh है और इसकी शुरुआत की बात करें तो दोस्तों 2018 में राज्य आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत हुई थी। स्वच्छ सर्वेक्षण के अनुसार Uttar Pradesh का कौन सा शहर स्वच्छ शहर घोषित किया गया है? तो दोस्तों नोएडा को। Uttar Pradesh दिवस 24 जनवरी पर किस व्यक्तियों को Uttar Pradesh गौरव सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इसमें अगर हम बात करें तो डॉक्टर रितु करिधल को और नवीन तिवारी, इन दोनों को पुरस्कृत किया गया है। किससे बताइए? Uttar Pradesh गौरव सम्मान से। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट होगा। रामलला की मूर्ति किस राज्य के प्रसिद्ध मूर्तिकार अरुण योगीराज द्वारा बनाई गई है? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, कर्नाटक। अगर आपसे पूछा जाए कि राम मंदिर का जो प्रमुख वास्तुकार कौन है तो दोस्तों उनका नाम है चंद्रकांत सोमपुरा जी, ये भी याद रखेंगे। 22 जनवरी 2024 को अयोध्या मंदिर, ठीक है, अयोध्या राम मंदिर का उद्घाटन हुआ था, ठीक है, और इस पर शराब बिक्री पर प्रतिबंध लगाने वाला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों जिस दिन प्राण प्रतिष्ठा थी उस दिन किस राज्य ने अपने वहां अल्कोहल यानी शराब पर की बिक्री पर प्रतिबंध लगाया? तो इसमें right answer option number D Chhattisgarh. Ayodhya में राम मंदिर के लिए पेश किया गया दुनिया का सबसे बड़ा ताला किसने तैयार किया? तो दोस्तों सत्य प्रकाश शर्मा जी ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2024 गणतंत्र दिवस परेड के लिए Uttar Pradesh की झांकी में क्या दिखाया गया था? तो दोस्तों नमो भारत ट्रेन को दिखाया गया था। Uttar Pradesh की पिंकी को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया, तो इनका संबंध किस राज्य से है? तो दोस्तों राज्य के किस जिले से पूछा जाए तो मिर्जापुर, और राज्य तो अपना Uttar Pradesh ही है। प्रसिद्ध उर्दू शायर मुनव्वर राणा को इकहत्तर वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है, तो Uttar Pradesh के किस जिले से ये संबंधित है? तो दोस्तों रायबरेली से, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट होगा। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 में उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए Uttar Pradesh के कितने बच्चों को सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, दो बच्चों को। नागरिक उड्डयन मंत्री ने किस हवाई अड्डे के पास आदि योगी शिव की 242 फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित करने की मंजूरी दी है? तो दोस्तों नोएडा में, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट है। जल संरक्षण में प्रयासों के लिए जल शक्ति मंत्रालय ने किस शहर को जल योद्धा के रूप में मान्यता? यहाँ पे देखिए यूपीसीडा जिसका फुल फॉर्म है UP state industrial development authority, इसके द्वारा अनावरण की गई टाउनशिप और रेलवे कोच परियोजनाएं किस शहर में संचालित की जाएंगी? तो दोस्तों इसमें सही जवाब है झांसी और चंदौली दोनों में, तो इसमें दोनों करेक्ट होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा।
Uttar Pradesh कितने हवाई अड्डों के साथ देश का सबसे ज्यादा हवाई अड्डे वाला पहला राज्य बनने वाला? ठीक है, तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 21। ठीक है, और अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के रूप में भी बात करें तो Uttar Pradesh ही 5 अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों के साथ प्रथम स्थान पे है। Uttar Pradesh का वर्ष 2000 से 2017 की तुलना में 2019 से 2023 में कितने गुना अधिक एफडीआई प्राप्त हुआ है, यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जिसको हम प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहते हैं, तो दोस्तों 4 गुना। ठीक है, आप याद रखेंगे क्योंकि ये महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए हो जाता है। एसजेवीएन लिमिटेड संगठन द्वारा Uttar Pradesh में 50 मेगावाट के सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किस राज्य में किया है? तो दोस्तों इसमें right answer option number C Kanpur Dehat. किस समूह ने Uttar Pradesh में भारत का पहला गोला बारूद मिसाइल विनिर्माण परिसर लॉन्च किया है? तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, अडानी ग्रुप ने लगभग 500 एकड़ में, कितने में? 500 एकड़ में, और कहाँ पे दोस्तों? कानपुर में। ठीक है, किस प्रोजेक्ट के तहत माध्यमिक शिक्षा और Uttar Pradesh विकास मिशन के बीच हुए समझौते में इकसठ हजार से अधिक बच्चों को कौशल प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है प्रोजेक्ट शिक्षा के अंतर्गत। पीएम मोदी द्वारा हाल ही में कल्कि धाम मंदिर की आधारशिला कहां पर रखी गई है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, संभल में। हाल ही में सड़सठवीं अखिल भारतीय पुलिस ड्यूटी मीट का आयोजन कहां पर किया गया है? तो दोस्तों लखनऊ में। याद रखेंगे, ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे पुलिस से रिलेटेड। Uttar Pradesh लोकायुक्त और उप लोकायुक्त संशोधन विधेयक 2024 के अनुसार लोकायुक्त और उप लोकायुक्त की नियुक्ति 8 वर्ष से घटाकर कितने वर्ष कर दी गई है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, 5 वर्ष। बुंदेलखंड गौरव महोत्सव 2024 का आयोजन कितने जिलों पर किया जाएगा? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, 7 जिलों में। हाल ही में Uttar Pradesh के बुंदेलखंड में कितनी सौर ऊर्जा परियोजनाएं शुरू की गई हैं? तो दोस्तों इसमें right answer option number B 10 जिलों में। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने हाल ही में Uttar Pradesh के किस जिले में 8 रेलवे स्टेशनों का नाम बदलने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, अमेठी के। Uttar Pradesh के किस जिले का नाम चंद्रनगर किया जाएगा? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, फिरोजाबाद। अब तक सड़क दुर्घटना में सर्वाधिक मृत्यु प्रतिशत कहाँ दर्ज की गई है? तो दोस्तों Uttar Pradesh में, याद रखेंगे। किस संगठन द्वारा देश में सबसे हल्के बुलेट प्रूफ जैकेट सफलतापूर्वक विकसित किया गया है? तो दोस्तों इसमें right answer option number B DRDO के द्वारा।
Uttar Pradesh में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा शुरू की गई M Y U V M युवा योजना का उद्देश्य किस समूह का समर्थन करता है? तो दोस्तों इसमें जाहिर सी बात है युवा उद्यमियों का, ठीक है। तो इसमें आपको यू ए वी ए भी दिख रहा है ना। चलिए बात करेंगे प्रश्न नंबर चौवालीस पे। Uttar Pradesh के किस जिले में एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी द्वारा 14 मेगावाट सौर इकाई वाणिज्यिक रूप से चालू किया गया है? तो दोस्तों इसमें right answer option number A Ayodhya में। Uttar Pradesh का पहला गाय अभ्यारण्य किस जिले में बनाया जा रहा है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मुजफ्फरनगर में। सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो आप इन्हें एक बार और रिवाइज कीजिएगा और अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा। आज का सेशन यहीं पे कंप्लीट होता है। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो दोस्तों।
अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है, पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे ज़रूर जुड़ें। Thank you very much.